विविधता के लाभ या विविधता के गुण। विविधता न होती तो जीवन उभाव या बेकार सा महसूस होता। परस्पर निर्भर के लिए विविधता उपयोगी है। विविधता के द्वारा व्यक्ति की रचनात्मक शक्तियों का विकास होता है। जब एक दूसरे से मिलते हैं, विभिन्न गुणों को एक दूसरे से विविधता में देखते हैं तो नई विविधता का निर्माण होता है, इसलिए रचनात्मक कह सकते हैं। विविधता के द्वारा उदार तथा शांतिपूर्ण अस्तित्व भावना का विकास होता है। कई बार विविधताएं क्या करती हैं, एक दूसरे में देखती हैं कि उसमें ऐसा उदारता है तो अपने अंदर भी उदारता और शांतिपूर्ण वाली भावना लाती हैं। विविधता का ये फ़ायदा भी हो सकता है। विविधता सांस्कृतिक गौरव का परिचायक है। यस, विश्व में देखा जाए तो भारतीय संस्कृति को बहुत बड़ा इम्पोर्टेंस दिया जाता है क्योंकि विविधता के कारण। विविधता चाहे सामाजिक या आर्थिक हो, देश की प्रगति में आवश्यक है। विविधता एकता को भी लेकर आता है। विविधता के द्वारा हम एक दूसरे के पूरक बन सकते हैं, एक दूसरे पर निर्भर बन सकते हैं तथा विभिन्न प्रकार की समस्याओं का समाधान करने में समर्थ हो सकते हैं। भारत में विविधता के दोष। विविधता के आधार पर बनाया गया देश में अशांति का वातावरण जनरली पाया जाता है, तो विविधता को आधार बनाकर देश में अशांति का वातावरण बनाया जाता है। जातीय, प्रजातीय तथा धार्मिक विविधता को आधार बनाकर सांप्रदायिक दंगे कराए जाते हैं। ऊंच नीच की भावना विकसित कर कर भी दंगे कराए जाते हैं और आपस में एक दूसरे से अलगाव किया जाता है। देश की एकता एवं अखंडता हेतु यह खतरा हो सकता है। सांस्कृतिक टकराहट तथा युद्ध की स्थितियों का पनपना हो सकता है। राजनीति में विविधता को मोहरा बनाकर विकास के स्थान पर गंदी राजनीति किया जाता है। इस विविधता मुक्त समाज में बच्चों की शिक्षा नीति एवं संवैधानिक प्रावधान। संविधान के अनुच्छेद 15 में वंश, धर्म, लिंग, जन्म स्थान आदि किसी भी आधार पर भेदभाव पर प्रतिबंध लगाता है। यह अधिकार भारतीय नागरिकों को प्रदान किया गया है। तो भेदभाव नहीं होना है आपके वंश के आधार पर, आपके धर्म के आधार पर, लिंग के आधार पर, जन्म स्थान के आधार पर। अनुच्छेद 15 भाग 3 में स्त्रियों एवं बच्चों के लिए विशेष व्यवस्था की गई है कि राज्य को, राज्य मतलब गवर्नमेंट, राज्य को सरकारी नौकरियों में पुरुषों की तुलना में स्त्रियों को प्राथमिकता देना, अर्थात स्त्री एवं पुरुष आदि समान रूप से योग्य हैं, लेकिन स्त्री अधिक योग्य है क्योंकि स्त्री समाज में उनको ऊपर उठाना है, तो स्त्रियों को इसलिए प्राथमिकता दी जा गई है और दी जा सकती है। यह प्रावधान लिंग भेद को दूर करने के लिए किया गया है क्योंकि भारत में जेंडर इनइक्वालिटी भी है, लिंग भेद भी है, तो इसको दूर करने के लिए स्त्रियों को आगे बढ़ाने के लिए की जाती है।
अनुच्छेद 15 भाग चार में कहा गया है कि राज्य सामाजिक तथा शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों, जो सामाजिक और शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े वर्ग हैं, तथा एस सी एस टी के लिए विशेष प्रबंध करता है। इसके माध्यम से समाज में जाति के आधार पर असमानता को दूर करने के प्रयास किया गया है। तो अर्थात पंद्रह भाग चार में कहते हैं कि जो एस सी एस टी जो नीचे हैं, पिछड़े वर्ग हैं, सामाजिक और शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े हैं, उनको आगे बढ़ाने के लिए उनको प्राथमिकता दी जाती है। विविधता पर भूगोल का प्रभाव। भूगोल हमारे जीवन के कई पहलुओं को प्रभावित करता है। भूगोल से यह तय होता है कि हमारी शक्ल कैसी है, हम क्या खाते हैं। अर्थात आप ठंड में जगह पे रहेंगे तो आप गोरे रहेंगे, कुछ जगहों पर लंबे होते हैं, कुछ जगहों पे हाइट कम होती है, और वहाँ पे जो भौगोलिक स्तर पर अलग-अलग जगहों पर अन्य प्रकार के अन्न पैदा होते हैं। तो हम क्या खाते हैं, हम क्या पहनते हैं। भारत में भौगोलिक विविधता प्रचुर मात्रा में है। भौगोलिक लक्षणों के कारण होने वाली विविधताओं के कुछ उदाहरण दिए गए हैं। जम्मू और कश्मीर हिमालय के निकट होने के कारण एक ठंडी जगह है, इसलिए यहाँ के लोग अक्सर गोरे और लंबे होते हैं। ठंडी जलवायु के कारण लोग गर्म कपड़े पहनते हैं। दक्षिण भारत की जलवायु गर्म और नम होती है, इसलिए दक्षिण भारत के लोग अक्सर गहरे रंग के और मध्यम लंबाई के होते हैं। यहाँ के लोग अक्सर लुंगी पहनते हैं। यहाँ के लोग चावल खाते हैं और उनके अधिकतर व्यंजनों में नारियल का इस्तेमाल होता है और नारियल चावल जो यहाँ पे जो ज़्यादा पैदा होता है उसकी उपयोग करते हैं। पश्चिम बंगाल में भी गर्म और नम जलवायु होती है, इसलिए पूर्वी भारत के अधिकतर लोगों की त्वचा भूरी या गहरी होती है। यहाँ के लोग मुख्य रूप से चावल और मछली खाते हैं जो मिलता है। भारतीय विविधता पर इतिहास का प्रभाव। भारतीय विविधता पर इतिहास का भी गहरा प्रभाव पड़ता है। हमारे भोजन में इस्तेमाल होने वाली अधिकतर चीज़ें अलग-अलग देशों से आई हैं। आज आप लोग नूडल बहुत चाव से खाते हैं, जो कि एक प्रकार से चीन से आया है। नूडल चीन से आया है। बिरयानी खाते हैं तो वो सभी का एक उत्पत्ति स्थान अलग है। लेकिन नूडल के लोकप्रिय होने में सैकड़ों वर्षों पहले से यहाँ सेवियाँ खाई जाती हैं। ये भी नूडल का ही एक रूप है। आलू, टमाटर, लाल मिर्च, कई अन्य सब्जियाँ अलग-अलग देशों से आई हैं। आदिकाल से ही लोग एक जगह से दूसरी जगह की यात्रा करते आए हैं। अधिकतर लोग व्यापार के लिए यात्रा करते थे, लेकिन कुछ लोग तीर्थ करने के लिए भी यात्रा करते थे। ऐसे लोग अपने साथ अपना खान पान, पोशाक, संस्कृति और धर्म को भी ले जाते थे। तो इस तरीके से आप ऐतिहासिक स्तर पर भी आप इस पर विविधता विविधता का ऐतिहासिक स्तर पर भी देख सकते हैं। भारतीय विविधता के समक्ष चुनौतियाँ। विविधता शब्द असमानताओं के बजाय अंतरों पर बल देता है। जब हम यह कहते हैं कि भारत एक महान सांस्कृतिक विविधता वाला राष्ट्र है तो वो हमारा तात्पर्य यह होता है कि यहाँ अनेक प्रकार के सामाजिक समूह, समुदाय निवास करते हैं, न कि असमानताओं के आधार पर हो। भारत में सांस्कृतिक विविधता की झलक। भारत में विभिन्न प्रदेशों में भाषा, रहन सहन, खान पान, वेशभूषा, प्रथा, परंपरा, लोकगीत, लोकगाथा, विवाह प्रणाली, जीवन संस्कार, कला, संगीत तथा नृत्य में भी हमें अनेक रोचक और आकर्षक भेद देखने को मिलते हैं। तो संगीत के आधार पर भारत में, उत्तर भारत में बोलने वाली जो हमारी है, यस, क्लासिकल म्यूज़िक है, दक्षिण भारत की है कर्नाटिक म्यूज़िक है। डांस भी इस प्रकार से उत्तर भारत, दक्षिण भारत, पूर्वी भारत में सब में अलग अलग एक संस्कृति है, खाना पीना है, वेशभूषा है, विविधता की झलक है। सांस्कृतिक विविधता से संप्रदायवाद, जातिवाद, क्षेत्रवाद, भाषावादी पनपते हैं और ये संप्रदायवाद अच्छा नहीं है, जातिवाद अच्छा नहीं है, क्षेत्रवाद का पैदा होना अच्छा नहीं है, भाषावाद का पनपना अच्छा नहीं है, ये देश को तोड़ने के लिए है। एक समुदाय दूसरे समुदाय को नीचा दिखाता है किस आधार पर? संप्रदायवाद के आधार पर, जाति के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर, भाषा के आधार पर। जैसे नदियों के जल, सरकारी नौकरियां, अनुदानों के बंटवारों को लेकर खींचतान शुरू हो जाती है। सांस्कृतिक विविधता भारत में अनेक प्रकार के सामाजिक समूह और समुदाय निवास करते हैं, जिनकी भाषा, धर्म, पंथ, जाति, प्रजाति अलग अलग हैं। इसे ही सांस्कृतिक विविधता कहा जाता है। सांस्कृतिक विविधता के कारण हमारे सामने बड़ी बड़ी चुनौतियां हैं, जैसे क्षेत्रवाद, सांप्रदायिकतावाद और जातीयता। सामुदायिक पहचान जन्म तथा अपनेपन पर आधारित होती हैं कि किसी अर्जित योग्यता या उपलब्धि के आधार पर नहीं। प्रदत्त पहचान, जो पहचान जन्म से निर्धारित होती है उसे प्रदत्त पहचान होती है, जैसे जाति, धर्म, लिंग आदि, जो कि अच्छी नहीं है। अर्जित पहचान, जिसकी पहचान अपनी योग्यता, कौशल, हुनर आदि से प्राप्त की जाती है, उसे अर्जित पहचान कहा जाता है, जैसे डॉक्टर, इंजीनियर, अध्यापक आदि। समुदाय, समुदाय में व्यक्तियों का समूह जिसमें हम की भावना तथा अपनापन होता है। राष्ट्र के अंतर्गत राष्ट्र एक तरह का बड़े स्तर का समुदाय होता है, यह कई समुदायों से मिलकर बनता है। मैक्स वेबर के अनुसार राज्य एक ऐसा निकाय होता है, राज्य मतलब सरकार, जो एक विशेष क्षेत्र में विधि सम्मत एकाधिकार का सफलतापूर्वक दावा करता है। यह बहुत जरूरी है। राज्य एक ऐसा निकाय होता है जो एक विशेष क्षेत्र में विधि सम्मत कानून के आधार पर सभी को एक ही अधिकार देकर सफलता प्राप्त करने की दावा करता है। राष्ट्र और राज्य के बीच एक एक का संबंध है, जैसे एक राष्ट्र एक राज्य, एक राज्य एक राष्ट्र। राज्य यहाँ पे कहने का मतलब है गवर्नमेंट। सांस्कृतिक विविधता के कारण अधिकांश राज्यों को डर था कि इसमें सामाजिक विखंडन की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी और समरसतापूर्ण समाज के निर्माण में रुकावट आएगी। भारत में सांस्कृतिक विविधता को देखें, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का स्थान विश्व में दूसरा है। यहाँ पर 1632 विभिन्न भाषाएं और बोलियां हैं तथा विभिन्न धर्म हैं। हिंदू में लगभग 80 प्रतिशत, मुसलमान ये प्रतिशत उन्नीस सौ इक्यानवे के आधार पर है, लेकिन ये बदल चुका है, जो एनसीईआरटी में दिया गया है उसके आधार पर बता रहा है। ईसाई 2.3 परसेंट, सिख, बौद्ध, जैन इत्यादि विभिन्न जातियाँ। विविधता में एकता, विविधता में एकता। भारत में विविधता में एकता की प्रसिद्ध अवधारणा बिल्कुल सटीक बैठती है। विविधता में एकता का अर्थ है अनेकता में एकता। कई वर्षों से इस अवधारणा को साबित करने वाला भारत एक श्रेष्ठ देश है। भारत एक ऐसा देश है जहां पर विविधता में एकता देखने के लिए बहुत ये बहुत स्पष्ट है, क्योंकि अपने धर्म के लिए एक दूसरे की भावनाओं और भरोसे का बिना आहत किए कई धर्मों, नस्लों, संस्कृतियों संस्कृतियों, परंपराओं के लोगों के एक साथ रहते हैं। एकता ही देश की तकदीर है, जिसमें एकता नहीं वो देश फ़कीर है। ये लाइन आप याद रखें। And you should say I love my India. विविधता में एकता का महत्व। विविधता में एकता लोगों की कार्यस्थल, संगठन और समुदाय में मनोबल को बढ़ाता है। यदि विविधता में एकता रहेगा तो कार्यस्थल जहाँ पे काम करते हैं, किसी संगठन और समुदाय में एक दूसरे के साथ जुड़कर मनोबल की भावना बढ़ाती है, जो यहाँ पर आप इस पिक्चर में देख रहे हैं। ये लोगों के बीच में दल भावना, रिश्ते, समूह कार्य को बढ़ाने में मदद करता है, रिश्ते बढ़ाता है, समूह में कार्य करने को बढ़ाता है, एक दल में एक होकर रहने का बात करता है। इसकी वजह से प्रदर्शन, कार्यकुशलता, उत्पादकता और जीवन शैली में सुधार आता है। बुरी परिस्थितियों में भी ये प्रभावशाली संवाद बनाता है। यदि एकता रहेगी तो बुरी परिस्थितियों को अच्छे से लड़कर आगे निकल सकते हैं। बिना बात किए भी, बात करके भी कई लोगों को बिना संवाद के भी एक दूसरे से जुड़कर बुरी परिस्थितियों में आगे बढ़ सकते हैं। सामाजिक परेशानियों से लोगों को दूर रखता है और मुश्किलों से लड़ने में आसानी से मदद करता है। मानव रिश्तों में अच्छा सुधार लाता है तथा सभी के मानव अधिकारों की रक्षा भी करता है। तो ये विविधता में एकता का बहुत महत्व है। भारत में विविधता में एकता पर्यटन के स्रोत उपलब्ध कराता है। पूरी दुनिया से अधिक यात्रियों और पर्यटकों को विभिन्न संस्कृति, परंपरा, भोजन, धर्म और परिधान के लोगों को के लिए लोगों को आकर्षित करते हैं। कई तरीकों में असमान होने के बावजूद भी देश के लोगों के बीच राष्ट्रीय एकीकरण की आदत को ये बढ़ावा देता है। भारत की सांस्कृतिक विरासत को मजबूत और समृद्ध बनाने के साथ ही ये देश की संपन्न विरासत को महत्व देता है। तो सांस्कृतिक विरासत को तो मजबूत बनाता है और भी समृद्ध करता है, लेकिन देश को इससे आगे बढ़ने की शक्ति मिलती है। विभिन्न फसलों के द्वारा कृषि के क्षेत्र में संपन्न बनाने में यह मदद करता है। कृषि क्षेत्र में भी लोग एक साथ एकता के साथ आगे बढ़ते हैं, जिससे देश की अर्थव्यवस्था में वृद्धि होती है। देश के लिए विभिन्न क्षेत्रों में कौशल और उन्नत पेशेवरों पेशेवरों के साधन हैं और विविधता में एकता विभिन्न क्षेत्रों से विभिन्न प्रकार के कौशल को पैदा होते हैं, बनते हैं और उन्नत पेशेवर बनते हैं विभिन्न क्षेत्रों में। भारत विश्व का एक प्रसिद्ध और बड़ा देश है, जहाँ विभिन्न धर्म जैसे हिंदू, मुस्लिम, बौद्ध, सिख, जैन, ईसाई, पारसी आदि एक साथ रहते हैं, लेकिन सभी धर्म क्रम के एक सिद्धांत पर भरोसा करते हैं। यहाँ लोग स्वभाव से भगवान से डरने वाले होते हैं और आत्मा की शुद्धि, पुनर्जन्म, मोक्ष, स्वर्ग और नरक में भरोसा रखते हैं। बिना किसी धर्म के लोगों को हानि पहुंचाए बेहद शांतिपूर्ण तरीके से लोग अपने अपने त्योहारों, Holi, Diwali, Eid, Christmas, Good Friday, Mahavir Jayanti, Buddha Jayanti आदि को मनाते हैं।